Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो सोमवार का दिन है और टाइम करीब ग्यारह बजने वाले हैं सुबह के। तो सुबह का खाना पीना ये सब काम करने के बाद मैंने घर की पूरी साफ़ सफाई कर ली है। सब कुछ मतलब कपड़े वगैरह सब कुछ हो गया है। अभी लगी हूँ किचन की सफाई में। तो आज किचन की मुझे मतलब जो वीकली monthly cleaning करती हूँ ना, उस तरह से कर रही हूँ। आ, क्योंकि दो दिन में जो है नवरात्रि स्टार्ट होने वाले हैं तो होता है ना कि नवरात्रि से पहले या कोई भी त्यौहार हो तो उससे पहले जैसे कुछ मतलब नवरात्रि हो गया, दीपावली हो गया, ये सब ऐसे त्यौहार हैं ना कि इनमें जो है पूरा घर, किचन सब कुछ बिल्कुल साफ़ सुथरा कर लिया जाता है। तो उस दिन तो संभव है नहीं और एक दिन में पूरी मतलब एक दिन पहले भी अगर पूरे घर की सफाई हम करें किचन और पूरा घर तो भी मुश्किल हो जाएगा। तो एक एक दिन करके ना मैं इस तरह से साफ़ कर रही हूँ। तो आज मैंने किचन से ही स्टार्टिंग की है। तो सबसे पहले जो है जो भी प्लेटफॉर्म पे जितना सब ऑर्गेनाइज़र वगैरह रखती हूँ, मसाला स्टैंड और कप वाला और सब्जियों वाला, वो सब मैंने धो दिया अच्छे से और धोने के बाद ले गई हूँ धूप में डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे जो है बर्तन स्टैंड उस आ, को साफ़ कर लूँगी। तो सारे बर्तन, अभी तो बर्तन सारे धुले ही हैं तो कम ही बर्तन है इस पर। तो मैं सोच रही हूँ कि पहले इसको साफ़ करके उस पर सारे बर्तन लगा लूँ, फिर जो है मतलब जो बास्केट में भी कुछ धुल के रखे हुए हैं यहाँ पे, और बाहर वाले तो बाद में लगाऊँगी, जो अभी यहाँ प्लेटफॉर्म पे हैं उनको लगा दूँगी। तो एक स्क्रबर ले लिया है और विम जेल वही उसी से जो है साफ़ कर ले रही हूँ। उस इसको ना मैं भीगे कपड़े से ही पोंछूँगी क्योंकि धोने में ना बहुत ज़्यादा पानी पानी हो जाएगा, फिर बहुत ज़्यादा फैल जाएगा तो टाइम भी बहुत ज़्यादा लगेगा। तो बस इस तरह से पहले स्क्रबर से जो है अच्छे से रगड़ दे रही हूँ। उसके बाद जो है टॉवल से, भीगे हुए टॉवल से जो है साफ़ कर दूँगी। तो साबुन से पूरा अच्छे से साफ़ कर दिया, बहुत मेहनत लगती है। तो किचन में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जिन्हें साफ़ करने में मेहनत ज़्यादा लगती है और इसे मैं हफ्ते दिन पे या उससे भी कम जैसे कपड़े से तो पोंछ देती हूँ, लेकिन साबुन से इस तरह ना थोड़ा मतलब टाइम हो जाता है, पंद्रह दिन बीस दिन या महीने भर बाद इस तरह से साफ़ करती हूँ। तो इस पे ना बहुत ज़्यादा तेल बैठ जाता है। पहले मैं क्या करती थी ना कि इसको बहुत दिन के बाद जैसे साफ़ कर लिया करती थी तो बहुत ज़्यादा मतलब इसको बाहर निकाल के साबुन से धोना पड़ता था। लेकिन अभी ये आदत मैंने लगाई है ना कि थोड़ा जल्दी जल्दी पहले तो भीगे हुए कपड़े से पोंछ लेती हूँ और पंद्रह दिन पे बीस दिन पे इस तरह साबुन से धो देती हूँ ना तो मतलब साफ़ हो जाता है। फिर बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है और इसे स्टैंड को निकालना भी नहीं पड़ता है। तो बस उसको पोंछने के बाद जो बर्तन उस पर थे उन सबको लगा दिया है और अभी यहाँ पे फ्रिज का ऊपर का जो मैट वगैरह बिछाया था उसको हटा दिया है और फ्रिज से सारा सामान निकाल रही हूँ क्योंकि मुझे फ्रिज की भी क्लीनिंग करनी है। तो नवरात्रि में तो फ्रिज की क्लीनिंग एकदम ज़रूरी होता है क्योंकि फ्रिज में ना हम जैसे कुछ भी खाना पीना सब कुछ रखते हैं जो है तो उसको ना मतलब नवरात्रि से पहले ज़रूर साफ़ कर देना चाहिए। तो मैं तो दोनों ही नवरात्रि में फ्रिज की डीप क्लीनिंग ज़रूर करती हूँ, दोनों नवरात्रि से पहले, एक दो दिन पहले ही कर देती हूँ। तो अब ऐसा नहीं है कि आजकल जो है दो दिन इसमें खाना वगैरह कुछ मतलब खाना क्या, मैं तो बहुत कम ही खाना वगैरह रखती हूँ, जैसे सब्ज़ी हो गया कुछ या लहसुन प्याज ये सब, लहसुन वगैरह हम रख ही देते हैं, तो रखूँगी एक दो दिन, लेकिन उसके बाद फिर उस दिन ना फिर अच्छे से जो है सुबह कपड़ा मार दूँगी, कपड़े से पोंछ दूँगी तो फिर ये साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पे सारा उसका जो है निकाल के प्लेट वगैरह जो भी थे उनको निकाल के धो दिया है और ले जाके अभी इसको धूप में रख दूँगी कि वही सूखते जाएगा। मौसम भी ना ख़राब ही है, बहुत ज़्यादा बढ़िया मौसम नहीं है। सुबह तो अच्छी धूप निकली लेकिन बीच बीच में वही बादल जैसा हो गया और मुझे किचन साफ़ करते टाइम तक ना दो तीन बार उसी में बारिश आई, फिर धूप हुई, मतलब दौड़ भाग बहुत हुई, सामान मुझे बाहर से भीतर फिर बाहर करने पड़े इस तरह से, तो मेहनत थोड़ी सी और बढ़ गई। तो बस यहाँ पे वही साबुन ही लिया है, विनेगर वगैरह या सोडा कुछ भी नहीं लिया है, उससे भी बहुत अच्छा साफ़ होता है। तो फ्रिज में बहुत ज़्यादा गंदगी होना तो उसी से साफ़ करना चाहिए, लेकिन जब हम हमेशा साफ़ करते हैं रूटीन में, ऐसा नहीं है मैं deep cleaning हमेशा करती हूँ, सिर्फ कपड़ा ही मारती हूँ और उसी से ये साफ़ रहता है। तो कपड़ा अगर ना भीगा हुआ कपड़ा लेके हम हमेशा एक दिन पे दो दिन पे फ्रिज को साफ़ करते रहना तो फिर बहुत ज़्यादा deep cleaning करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो deep cleaning तो मैं इसका जो है दो तीन महीने बाद, मतलब दोनों नवरात्रि में तो बिल्कुल फिक्स है, दोनों नवरात्रि से पहले, और बीच में एक दो बारी और हो जाता है, बाकी बहुत जल्दी जल्दी deep cleaning नहीं करती हूँ। तो बस यहाँ पे पूरा जो है वही स्क्रबर से जो है अच्छे से लगा दिया था, थोड़ी देर पाँच मिनट करीब छोड़ा हुआ था और अभी कपड़ा वही ले लिया भीगा हुआ, उससे पोंछ दे रही हूँ। उसके बाद एक बार फिर से जो है कपड़ा से मैंने भीगे हुए दो तीन बारी पोंछा है, उसके बाद सूखे कपड़े से भी दो बार पोंछना होता है, तब जाके ये थोड़ा मतलब अच्छे से साफ़ होता है। और देखिए मैंने प्लग निकाला हुआ है लाइट का ना, तो ये जो है पानी मॉइस्चर छोड़ रहा है, तो अभी बस थोड़ा देर और सूख जाना तो तुरंत जो है प्लग लगा दूँगी।
तो बस फ्रिज वगैरह पूरा अच्छे से साफ़ करने के बाद अब बारी आ गई है यहाँ पे ये विंडो साफ़ करने की। तो ये है मतलब जो जो काम बहुत ज़्यादा कठिन है ना उनको सब पहले कर रही हूँ। इसमें भी इसको करने के लिए भी ना मुझे मतलब दो दिन तीन दिन सोचना पड़ता है कि मुझे इसे साफ़ करना है। और यही सबसे मतलब पूरे किचन में ना सबसे ज़्यादा काम फैलाने वाला यही सफाई है, मतलब इसको साफ़ करना मतलब पूरा किचन फैल जाता है। लेकिन ये है कि अगर इसे साफ़ कर रही हूँ तो मुझे मजबूरन पूरा किचन साफ़ करना ही पड़ेगा, चाहे जब साफ़ करूँ। तो इसको भी महीने महीने पे साफ़ करती रहती हूँ। बहुत ज़्यादा मतलब एकदम गैस के पास ही है ना तो गंदा हो ही जाता है, इसमें जाली जो लगी हुई है वो गंदी हो जाती है। तो बिना जाली के तो मतलब दिक्कत हो जाती है, नहीं तो मैं निकलवा देती, लेकिन वही छिपकली वगैरह का या कीड़े मकोड़ों का रहता है कि बाहर से कहीं आ ना जाए, तो इस वजह से मैं नहीं निकालती हूँ कि महीने भर की ये मेहनत मंजूर है, वो सब तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा। तो पूरे विंडो पे जो है जाली पे साबुन लगा लिया है और इधर साइड में भी लगाया था टाइल्स वगैरह पे, तो इनको जो है कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया है। अभी साबुन धुला नहीं है कि थोड़ा गंदगी निकल जाए, थोड़ी देर छोड़ देते हैं ना तो वो अच्छे से जो है गंदगी थोड़ी बढ़िया से निकल जाती है। उसके बाद यहाँ पे गैस स्टोव पे भी वही साबुन लगा ले रही हूँ, स्क्रबर से मल दे रही हूँ। नॉब वगैरह सारे मैंने निकाल दिए हैं, तो उसको थोड़ी देर वही पानी में भिगा देती हूँ विम वाले और उसको साफ़ कर देती हूँ। गर्म पानी में भी अच्छे से साफ़ हो जाता है, लेकिन वही है कि जब अगर आप जल्दी जल्दी कर रहे हो ना तो बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस विम ले लिया, ब्रश से मार दिया, ब्रश रगड़ दिया तो साफ़ हो जाता है। तो अभी पानी मार ले रही हूँ, वही छोटा सा ग्लास लिया और बाल्टी में पानी भर के इसी से अच्छे से इसी तरह ये साफ़ ही होता है। या तो फिर मुझे पाइप लगाना पड़े तो वो ना मुझे थोड़ा सा ज़्यादा वो लगता है। पाइप रखा हुआ है मैंने, कभी कभार उससे भी साफ़ करती हूँ, लेकिन फिर ना मुझे वो जैसे लगता है कि उससे अच्छा है कि मैं बाल्टी में पानी लेके जल्दी जल्दी साफ़ कर लूँ, क्योंकि पाइप का फोर्स भी ना बहुत अच्छा नहीं आता है, ऊपर जब पानी डालना होता है ना तो नहीं अच्छे से आता है। तो बस खिड़की को अच्छे से धो लिया है, उसके बाद सारा वही टाइल्स वगैरह जो आसपास के हैं सब अच्छे से पोंछ ले रही हूँ। तो सबसे ज़्यादा तो गैस के पास की ही टाइल्सें गंदी होती हैं, वो भी डेली ही साफ़ होती हैं तो बहुत ज़्यादा नहीं, तो उसी में थोड़ा सा मेहनत लगता है। बाकी इधर की तो जो है साफ़ ही रहती हैं, बस कपड़ा मार दो तो बिल्कुल सही हो जाता है। तो अभी देखिए बिल्कुल गैस ना एकदम चमक गया है, एकदम जैसे ना थोड़ा सा मेहनत लगता है, साबुन से अच्छे से साफ़ कर दो ना तो बिल्कुल ये है कि इस तरह सफाई की जाती है ना तो बड़ा मतलब सफाई के बाद ना बहुत अच्छा लगता है, बड़ा सुकून मिलता है। मेहनत तो काफ़ी हो जाती है, लेकिन इस तरह की सफाई जब deep cleaning होती है ना तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे अच्छे से मैंने पूरा धो लिया है, उसके बाद वाइपर से वाइप कर रही हूँ।
क्योंकि पानी जो है ना, बस मेरे किचन में यही थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। पूरा पानी जैसे इधर साइड आता है जब ना तो पूरा फर्नीचर वगैरह इधर से ख़राब होने लगता है। मतलब ख़राब हो जाएगा ऐसा नहीं, वाटर प्रूफ ही लगा हुआ है, लेकिन ज़्यादा पानी की वजह से ख़राब हो सकते हैं। तो मैं पूरा जो है पानी ढार बना हुआ है कि सिंक में ही जाता है, फिर भी ज़्यादा पानी गिरा हो तो थोड़ा बहुत इधर आ ही जाता है। तो पूरा वाइप करने के बाद उधर का इधर भी साबुन लगा के अच्छे से रगड़ ले रही हूँ। तो ये सब भी बिल्कुल साफ़ कर दिया है और वही पानी से धो दे रही हूँ। तो थोड़ा बहुत जो चिपचिपापन ये सब रहता है ना, तो त्यौहार में क्या होता है ना, त्योहारों में जैसे हम सफाई तो करते ही हैं त्यौहार के बहाने, लेकिन ये होता है ना कि उसी बहाने जो है अच्छे से क्लीनिंग हो भी जाती है। और त्योहारों में क्या होता है ना कि हम कितने भी थके हों या बीमार हो या कितना भी घर में काम हो, जो काम करने हैं, जो काम ज़रूरी है, वो काम त्योहारों में होते ही हैं, चाहे मन रहे या न रहे। और वो दिमाग में बना रहता है कि हमें ऐसे करना है, ये सफाई करनी है त्योहारों पे। जैसे अब ये सिलसिला ना पूरा दीपावली तक चलेगा घर की साफ़ सफाई करने का। जब तक दीपावली मतलब दिवाली वाला त्यौहार बीत नहीं जाएगा तब तक साफ़ सफाई ना रुकेगी नहीं, होती ही रहेगी बीच में कुछ कुछ। तो अभी जो है नवरात्रि से पहले सिर्फ किचन और घर की इस तरह से क्लीनिंग होगी, बाकी दीपावली में होता है ना कि बिल्कुल घर का ऊपर नीचे छत जहाँ तक हो सकता है पूरे घर की बिल्कुल deep cleaning की जाती है। पर्दे वगैरह हो गए, सारा कुछ मतलब दिवाली में ऐसा होता है ना कि सारा कुछ पूरी सफाई अच्छे से की जाती है। तो ये सिलसिला अब जो है ना महीने भर चलता रहेगा सफाई की। और कितना भी हम थके रहें कुछ भी रहें, लेकिन ना हमारा ही मन नहीं मानेगा, जब तक हम कर नहीं लेंगे ना तब तक मन जो है नहीं मानेगा। तो बस पूरा जो है प्लेटफॉर्म वगैरह साफ़ करने के बाद उधर का रेक भी मैंने पोंछ लिया, डब्बे पोंछ लिए। उधर मैंने रेक अभी कुछ ही दिन पहले, हफ्ते भर पहले जो है अच्छे से मैट वगैरह सब साबुन से धुल के उस पर बिछाया था, तो बस पोंछना था कपड़े से, बहुत ज़्यादा गंदा नहीं हुआ था। इधर यहाँ पे ये बास्केट भी आ, लास्ट में जो है इसको भी धो ले रही हूँ, तो इसको भी साफ़ किए ना मुझे लग रहा है हफ्ते दिन हो गया। तो एक दो दिन से मैं ये सोच रही थी कि मुझे साफ़ करना है, फिर मुझे याद आया कि चलो जिस दिन जो है आ, वो पूरे किचन की क्लीनिंग करूँगी ना उसी दिन होगा। और दिन हम टाइम निकालने में रह जाते हैं कि अभी टाइम निकलेगा तो ये काम होगा, टाइम निकलेगा तो वो काम होगा। अब जैसे पूरे किचन की क्लीनिंग कर रही हूँ तो टाइम काफ़ी हो ही जाएगा, लेकिन फिर ये होता है ना कि जब कर रही हूँ तो सारा काम ख़त्म ही कर लेती हूँ, थोड़ा सा आधा घंटा एक घंटा लेट ही होगा, लेकिन पूरा काम ख़त्म आ, कर लिया जाता है। तो बस बास्केट धोने के बाद जो टॉवेल वगैरह थे दो तीन निकले थे, एक मैं फ्रिज में भी टॉवेल मोटा सा बिल्कुल लगाती हूँ नीचे, क्योंकि हल्का फुल्का पानी आता है ना तो वो जो है टॉवेल में ही सोख लेता है, नहीं तो फिर बाहर पानी आता है ना तो फ्रिज नीचे से ख़राब होने लगता है। तो मैं ये जो पिंक वाला है यही वाला अंदर लगाती हूँ, काफ़ी मोटा भी है, तो इसको भी निकाल दिया है और अभी धुल दे रही हूँ। तो आज तो ये सूखेगा नहीं क्योंकि मौसम का बाहर जो है ना ख़राब हो गया है, तो आज ये नहीं सूखेगा। कल देखते हैं, कल अगर धूप होगी तो फिर मैं जो है आज साफ़ करके डाल दूँगी यहीं बरामदे वगैरह में या गैलरी में, कल धूप होगी तो फिर बाहर डाल दूँगी। तो बस यहाँ पे सिंक को भी अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो ये तो डेली का ही है। तो इसमें कुछ सफाई ऐसी है ना कि जो monthly होती है, कुछ वीकली होती है और कुछ जो है रोज़ होता है, इस तरह से होता है। मतलब आज मैं ऐसी सफाई कर रही हूँ जिसमें डेली, वीकली और monthly सारी क्लीनिंग जो है इसमें है। जैसे फ्रिज तो monthly भी नहीं होता है, फ्रिज तो तीन महीने दो महीने इस तरह होता है जो है इसकी deep cleaning. बाकी और क्लीनिंग तो ऐसे पोंछना वगैरह वो तो हर दो दिन पे तीन दिन पे हो जाता है। ये फर्श भी मैं हफ्ते दिन पे दस दिन पे साफ़ करती हूँ। जब विंडो धोती हूँ, खिड़की धोती हूँ या गैस को ऐसे साबुन से धोती हूँ, पानी जब गिराती हूँ तभी इसको भी साफ़ करती हूँ। तो सर्फ डाल लिया था। झाड़ू मैं मंगाना भूल जा रही हूँ इसके लिए, क्योंकि सीक वाले झाड़ू से ना और अच्छे से गंदगी निकल जाती है। झाड़ू है लेकिन मैं किचन के लिए ना सब कुछ अलग से ही इस्तेमाल करती हूँ, वाइपर वगैरह सब कुछ ये ना सिर्फ किचन में रहता है या बरामदे में, बाकी उधर के लिए अलग वाइपर रखा हुआ है मैंने। तो इसी से जो है अच्छे से रगड़ के पूरा साफ़ कर लिया है। और सिंक के नीचे थोड़ी सी गंदगी हो जाती है तो उसको भी साफ़ करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो वो मैंने साबुन से अच्छे से साफ़ किया। उसके बाद सारा पानी जो किचन में जितना भी था सबको अच्छे से वाइप कर लिया है। फ़ैन भी चला दिया है कि अच्छे से जो है जल्दी से सूख जाए। तो अभी लास्ट में बारी है यहाँ पे ये फर्नीचर पोंछने की, तो इसको भी वही टॉवल लिया है और ये कॉलिन से पोंछ ले रही हूँ। वैसे ना तुरंत तुरंत भीग जा रहा है सारा टॉवल, तीन चार टॉवल लगाया मैंने, सब भीग गया जो है। इतना पानी गिरा हुआ है ना कि पोंछने में भी पूरा भीग जा रहा है। लेकिन ये वाला ना जैसे माइक्रोफाइबर वाला है तो इससे ना बहुत अच्छा मतलब सब कुछ बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। वैसे तो मैं ख़रीदती नहीं हूँ किचन वगैरह के लिए या डस्टिंग करने के लिए घर में भी टॉवल वगैरह मैं नहीं ख़रीदती हूँ। एक दो इस तरह से रखा हुआ है कि जिसमें जैसे ये फर्नीचर हो गया, फ्रिज हो गया, और बर्तन वगैरह धोने के बाद वहाँ जब सुखाना होता है तो उसके लिए ये एक रखा है और इसी में का दो तीन रखा हुआ है तो वही सब। बाकी तो जो टी शर्ट वगैरह हो गए या इस तरह से यही सब यूज करती हूँ। तो अभी देखिए पूरा किचन मैंने क्लीन कर लिया है, तो दो घंटे लगे, दो ढाई घंटे पूरा लगे हैं जो है। मेहनत काफ़ी हो गई, थकान भी हो गई है, लेकिन किचन बिल्कुल चमक गया है एकदम देखिए। और फ्रिज में अभी सामान रखने बाकी हैं और यहाँ पे जो सामान मैंने बाहर रखा हुआ है वो सब ले आने बाकी हैं। थोड़ा सूख जाए ना उसके बाद ले आके रखूँगी, क्योंकि अभी चारों तरफ ना जैसे गीला गीला किचन में भी है, तो फ़ैन चालू किया है ना, थोड़ी देर बाद ये सूखेगा। तो इसके बाद ना मैं रात को, रात का आपको दिखाऊंगी। थोड़ी देर बाद मैं नहाने चली गई थी क्योंकि किचन साफ़ करने में ना बहुत भीग गई थी। सुबह का एक बारी मैंने नहाया था, लेकिन फिर से जो है पूरा पानी पानी हो गया था, तो फिर मैं नहाने चली गई। तो इधर फर्श वगैरह सब देखिए बिल्कुल क्लीन हो गया है। तो अब महीने भर की ना छुट्टी हो गई जो है, नवरात्रि तक तो मुझे कुछ भी इस तरह से डीप क्लीनिंग डेली वाला जो होता है वही करना पड़ेगा, बाकी और बहुत ज़्यादा नहीं करना होगा। फ्रिज का सारा प्लेट वगैरह जो भी था मैंने लगा दिया है पोंछ पोंछ के, थोड़े बहुत सूखे थे और सूखे हुए कपड़े से मैंने पोंछ दिया है, लेकिन अभी भी देखिए कितना पानी आ रहा है। तो अभी थोड़ा ठंडा होगा ना तब जो है पानी आना बंद होगा। तो चालू कर दिया है कि थोड़ी देर में पानी अभी रख दूँगी, बाकी सामान ना थोड़ी देर बाद ही रखूँगी। तो बस अभी ये रात का टाइम है, खाना पीना सब कुछ होने के बाद बीच बीच में वही मैंने सारे सामान रखे और खाना वगैरह बनाने के बाद फिर जो है फ्रिज का वो सब जो भी आकी बाकी था सब कुछ किया। तो मेन फ्रिज का ही था सामान रखने थे। और इधर कॉर्नर में रखती हूँ मसाला स्टैंड और मिक्सर वगैरह, तो यही ज़्यादा रहता है, बाकी इस पे तो और कुछ रखती नहीं हूँ। भिंडी वगैरह मैंने सुबह के लिए धो लिया और ये रात के बर्तन जो कुछ निकले हुए थे वो हैं। तो वीडियो का एंड यहीं पे कर रही हूँ, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया है, कितना भी स्किप करो ना थोड़ा बहुत लंबा हो ही जाता है। इस तरह क्लीनिंग वगैरह का वीडियो डालो ना तो थोड़ा लंबा हो जाता है। तो आज का ये मेरा cleaning blog, kitchen cleaning vlog कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.